सो गाइस, जिस एप्लीकेशन के बारे में मैं आपको डिटेल देने वाला हूँ, काफ़ी लोग इस एप्लीकेशन के बारे में जानते हैं, लेकिन काफ़ी लोग ये नहीं जानते कि ये एप्लीकेशन कहाँ कहाँ वर्किंग है और कितना का यहाँ पर आपको क्रेडिट लाइन मिल सकता है। रिसेंटली मैं बात कर रहा हूँ credit line ring pay later के बारे में। रिसेंटली ये पे लेटर था, लेकिन अब इन्होंने अपनी जो पे लेटर है उसे सर्विस को बंद कर दिया है, लेकिन अब यहाँ पर लोन की सर्विस चालू कर दिया है। मतलब एक तरह का अगर देखा जाए तो जो भी यहाँ पर अमाउंट आपको शो होगा वो लोन के अकॉर्डिंग शो होगा। अगर लगेगा आपको कि भाई ये क्रेडिट लाइन है तो ऐसा नहीं है, क्रेडिट लाइन की सर्विस जो है वो फ़िलहाल बंद है। यहाँ पर जो टोटल अमाउंट अप्रूवल था वो तेरह हज़ार चार सौ अट्ठासी रुपये का था। अवेलेबल बैलेंस यहाँ पर एक रुपये बचा हुआ है। रीपेमेंट का ऑप्शन भी आप लोगों को देखने को मिल जाता है। बहुत अच्छी पे लेटर थी पहले, लेकिन अब ये पर्सनल लोन दे रही है। वैसे तो क्रेडिट लाइन ही समझ लीजिए आप कि एक तरह का ये क्रेडिट लाइन ही प्रोवाइड करती है, लेकिन फिर भी एक एग्जांपल अगर आप देखोगे तो ये सीधा सीधा आपको पर्सनल लोन दे रही है, क्योंकि अगर क्रेडिट लाइन होता, अभी भी सर्विस इनकी एक्टिवेट होती, तो यहाँ पे आपको स्कैन क्यू आर कोड करने का ऑप्शन मिल जाता। अब लेकिन अब यहाँ पे डायरेक्टली आप बैंक ट्रांसफ़र भी इसे कर सकते हो। अब बात करते हैं भाई कौन कौन से सर्विस एरिया में ये अवेलेबल है, एक्टिव है। देखिए मैं आपको बताता हूँ, रिंग पे लेटर पहले जो है क्रेडिट लाइन प्रोवाइड करती थी, लेकिन यहाँ पर आपको जो अब है कि पर्सनल लोन मिलने वाला है। जैसे तो आपको मैंने जैसे ही बताया कि भाई यहाँ पर आपको क्रेडिट लाइन ही शो करेगा, लेकिन ये पर्सनल लोन ही मिलने वाला है आपको। नाम का है सिर्फ क्रेडिट लाइन, लेकिन मिलेगा आपको पर्सनल लोन। ओके, सो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, आधार कार्ड पैन कार्ड के थ्रू ये क्रेडिट लाइन मिलता है, पर्सनल लोन मिलता है, दोनों ही समझ लीजिए सेम ही है। तो यहाँ पर आधार कार्ड पैन कार्ड के थ्रू ही मिलेगा, इनकम प्रूफ की जरूरत नहीं है। जो भी क्रेडिट लाइन मिलेगी आपको या जो भी पर्सनल लोन की लिमिट मिलेगी आपको, उसे आप डायरेक्टली बैंक में भी ट्रांसफ़र कर सकते हो। प्रॉब्लम ये नहीं है, प्रॉब्लम ये है कि कुछ सिटी में ये वर्क है, महाराष्ट्र में भी वर्किंग में है। देखिए यहाँ पर साफ साफ मेंशन है कि यहाँ पर your profile do no met your eligibility criteria. तो यहाँ पर हमारी जो एप्लीकेशन है वो डिक्लाइन है, मतलब कि यहाँ पर हमारा अप्रूवल नहीं है। इसका रीज़न सबसे बड़ा ये है कि दिल्ली एनसीआर के अंदर ये वर्किंग नहीं है। अगर आप भी दिल्ली एनसीआर में रहते हो, आपकी सिटी दिल्ली एनसीआर की है, तो मैं आपको बता दूं, अगर हरियाणा की तरफ या यूपी की तरफ या बिहार की तरफ आप जाओ तब इस एप्लीकेशन में आप लॉगिन करना, क्योंकि ये लोकेशन को कैप्चर करता है। और दिल्ली एनसीआर में तो खासकर ये वर्किंग में नहीं है, क्योंकि इनके एजेंट यहाँ दिल्ली एनसीआर में नहीं है रिकवरी के लिए, तो इसलिए जो है इनकी सर्विस दिल्ली एनसीआर में बंद है। तो दिल्ली एनसीआर में अगर आप हो तो यहाँ पर आपको नहीं मिलने वाला है, चाहे वो पर्सनल लोन हो या फिर क्रेडिट लाइन। अगर आप अदर सिटी से बिलोंग करते हो, जैसे कि लाइक हरियाणा हो गया, यूपी, महाराष्ट्र, बिहार समथिंग, तो वहाँ पर ये सर्विस सारी एक्टिवेट है। लेकिन दिल्ली एनसीआर में बड़ी सिटी में बताओ सर्विस ही नहीं है इनकी। कोई बात नहीं, लेकिन आप लोग अप्लाई कर सकते हो। एप्लीकेशन का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। अगर आप लोगों को भी क्रेडिट लाइन मिलेगी तो।